Let a n, b n and c n be sequence of real number such that b n equal to a 2n and c n equal to a 2n plus 1। इसका मीनिंग है कि अगर कोई एक a n sequence consider कर लें हम, a n equal to a one a two, इस तरह से अगर हम कोई एक sequence कंसिडर कर लें, ऐसे dot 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 a n तक ये जाएगा, तो हमने बी एन जो sequence है या बी एन का जो nth टर्म है बी एन sequence, वो किस तरह से लिखा है ये यहाँ पर आप देख सकते हैं ए टू एन, यानी कि अगर मैं इस फर्स्ट टर्म को एलिमिनेट कर देता हूँ, एलिमिनेट कर दूँ या डिलीट कर दूँ, तो मेरी जो वैसे सेकंड टर्म ये रहेगी, तो a two, a four, a six इस तरह से, और जो मेरी सी एन है वो मैं कह सकता हूँ क्योंकि यहाँ पर सेट ऑफ नेचुरल नंबर उसका डोमेन होता है, तो यहाँ पर एन की जगह फर्स्ट रखेंगे तो ए थ्री आएगा, यानी कि ए थ्री उसके बाद ए फाइव, इस तरह से मेरी ओड वाली ये रहेगी। तो इस sequence को मैंने बी एन नाम दिया और इसको मैंने सी एन नाम दिया। तो ये आप देख सकते हैं कि एक ओड टर्म से जनरेट हो रही है और एक इवन टर्म से जनरेट हो रही है, और उसकी फर्स्ट टर्म को सपोज करो हमने डिलीट कर दिया। अगर किसी sequence की अगर कुछ टर्म्स डिलीट कर दें, एक नहीं, अगर कुछ टर्म्स डिलीट कर दें तो उसके convergence पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। तो यहाँ पर यह कहा है then a n is convergent. अगर ए एन कन्वर्जेंट है तो हम ये जानते हैं कि अगर कोई भी कन्वर्जेंट sequence उसके all subsequence, not only one और two, all subsequence must be convergent. लेकिन हम ये नहीं कह सकते कन्वर्स में कि अगर कुछ सब subsequence, किसी sequence की अगर कुछ subsequence अगर कन्वर्जेंट हैं तो वो sequence भी कन्वर्जेंट होगा, ऐसा नहीं कह सकते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर अभी आप यहाँ पर मैं बता भी सकता हूँ कि अगर कोई sequence है आपकी वन वन वन, ये कांस्टेंट sequence है जो कन्वर्जेंट है, ऐसे माइनस वन माइनस वन ये भी कांस्टेंट sequence है, ये जा रहा है वन को कन्वर्ज कर रहा है और ये माइनस वन को कन्वर्ज कर रहा है। लेकिन अगर इन दोनों को मैं इसको फर्स्ट टर्म, फिर इसको सेकंड, इसको थर्ड, इसको फोर्थ, इस तरह से अगर कंबाइन कर दूं तो ये दोनों ही मेरी ए एन अगर मैं इसको कंसिडर कर लेता हूँ one minus one one minus one, तो इस तरह से आप देखेंगे कि एक ए एन जो मेन sequence है और ये आपकी, इसको अगर मैं बी एन और सी एन अगर कॉल कर दूं तो बी एन और सी एन दोनों ही कन्वर्जेंट है, लेकिन ए एन कन्वर्जेंट नहीं है। तो ऐसे ही यहाँ पर कहा कि एम्प्लाइज, अगर ए एन कन्वर्जेंट है implies B n is convergent but C n need not be convergent, क्योंकि ए एन सॉरी बी एन और सी एन दोनों कन्वर्जेंट sequence की कन्वर्जेंट sequence की जो है सब sequence हैं, सब sequence हैं यानी कि सब sequence of convergent sequence, तो ये बी एन और सी एन, बी एन और सी एन जो हैं आपकी दोनों ही कन्वर्ज करेंगी, कन्वर्ज, और इसकी जो लिमिट होगी वो वही होगी एल जो आपकी ए एन की है, यानी कि कन्वर्ज भी करेगी और सेम लिमिट, लिमिट को कन्वर्ज करेगी। तो यहाँ पर लिखा है B N is convergent but C N need not be, तो ये आपका डिजायर्ड चॉइस नहीं है। Implies B C N is convergent but B N need not be, लेकिन हम यहाँ पर जानते हैं कि दोनों ही कन्वर्जेंट हैं। Implies both B N and C N are convergent, ये सही बात है कि अगर ए एन कन्वर्जेंट है तो उसके जो दो सब sequence हमने बी एन और सी एन कंसिडर की हैं वो भी कन्वर्जेंट होंगी। इफ यहाँ पर कहा है कि ए एन, यहाँ पर अब इस स्टेटमेंट को देखें, ए एन इज कन्वर्जेंट, ये ऑप्शंस डी की बात कर रहा हूं मैं, options D, A N is convergent, convergent if, यहाँ पर लिखा है, आप यहाँ पर देखें both B N and C N are convergent, B N and C N tends to same limit L, अगर ऐसा है तो, तो यहाँ पर ए एन कन्वर्जेंट होगा अगर बी एन और सी एन कन्वर्जेंट होगा, तो ऐसा जरूरी नहीं है। अभी मैंने स्टार्टिंग में यही आपको बताया था कि अगर बी एन और सी एन दो कन्वर्जेंट sequence है, लेकिन ए एन जो इसके मेन sequence है या हम कह सकते हैं जो बड़ी sequence है वो कन्वर्जेंट नहीं है, तो ये भी हमारा डिजायर नहीं है। तो इसमें जो करेक्ट ऑप्शंस था वो ऑप्शन सी है।